नमस्कार दोस्तों, मैं दुर्गेश्वर कैवर्त आपका स्वागत करता हूं हमारे अपने यूट्यूब चैनल में। आशा करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। हम पाश्चात्य दर्शन का सीरीज पढ़ रहे हैं। आज हम जानेंगे जी ई मूर का वस्तुवाद क्या है। जी ई मूर ने वस्तुवाद की स्थापना के लिए दो सिद्धांत यहाँ दिए हैं, उन दोनों सिद्धांत को पढ़ेंगे। पहला है सहज बुद्धि का समर्थन किया है और दूसरा किया है प्रत्ययवाद का खंडन। प्रत्ययवाद का खंडन लास्ट ईयर CGPSC में आया था 175 वर्ड में लिखने के लिए, तो यह आ चुका है। सहज बुद्धि यह आने का चांस है। तो चलिए देखते हैं कि जी ई मूर का वस्तुवाद, यथार्थवाद या वास्तववाद, Realism है क्या। तो सबसे पहले जान लेते हैं वस्तुवाद होता क्या है। तो वस्तुवाद वह दार्शनिक सिद्धांत है जिसके अनुसार वस्तुएं पदार्थ में, जो वस्तुएं हैं यथार्थ में वैसा ही हैं जैसा हम उन्हें देखते हैं, और हम उन्हें उसी रूप में देखते हैं जैसे कि वे यथार्थ में हैं। अर्थात वस्तुओं का स्वतंत्र अस्तित्व है। जो पहले के दार्शनिक हैं उन्होंने नहीं माना था कि वस्तुओं का स्वतंत्र अस्तित्व है। वस्तुवाद कहता है कि वस्तुओं का स्वतंत्र अस्तित्व है, ज्ञान से वस्तु प्रभावित नहीं होता, जैसा वस्तु दिखती है वैसे ही वह रहती है। ठीक, अर्थात जो बाह्य जितनी वस्तुएं हैं, जैसे गुलाब गुलाब है, जैसा है वैसी तो देखेंगे ना, गुलाब गुलाब है, रंग रंग है, कलर कलर है। ठीक है, तो बाह्य वस्तुओं सार्वजनिक होती हैं, वस्तुओं का प्रत्यक्ष जो है हमें अनुभव से होता है, यह है वस्तुवाद। तो ये ब्रीफ में आपको वस्तुवाद बता दिया। अब वस्तुवाद के जो समर्थन में ये जो है दो सिद्धांत देते हैं। पहला है सहज बुद्धि का समर्थन। इनकी जो लेख है ये डिफेंस ऑफ Common sense और proof of an external world. ये जो लेख है इसमें सहज ज्ञान का समर्थन कर मूर ने वस्तुवाद, Realism जिसको बोलते हैं, यथार्थवाद और वास्तववाद की प्रतिष्ठा की है। अब सहज बुद्धि क्या है, इसके लिए इन्होंने परिभाषा नहीं दी है। क्यों? क्योंकि इसको परिभाषित करना संभव नहीं सहज बुद्धि को। इसके लिए इन्होंने दो सूचियां बनाई हैं और दो सूचियों के माध्यम के से, उदाहरण के माध्यम से अपने सहज बुद्धि को समझाने का प्रयास किया है। वो दो सूची कौन-कौन सी है देख लीजिए। पहली सूची में, में उसको रखा है जो मेरे से संबंध है, मुझसे संबंधित है, ठीक है। और दूसरी सूची में उसको रखा है जो दूसरों के अनुभव से संबंधित है, दूसरे से संबंधित है। अब मेरे से क्या-क्या संबंधित है, तो देखिए, मुझसे संबंधित अनुभव जो मेरे से संबंधित है उसको दो भाग में बांटा है। पहला लिख कहा है जो मुझसे संबंधित है, जैसे मेरा एक शरीर है, मुझसे संबंधित है, मेरा शरीर है भाई।
मेरे दो हाथ हैं, मैं पैर से चलता हूँ, ये सब क्या है? मुझसे संबंधित है, मेरे से संबंधित है। दूसरा है जो मुझसे और ऑब्जेक्ट से, वस्तु और मुझसे संबंधित अनुभव है। जैसे जैसे देख लीजिए कि कोई भी एग्जाम्पल, मुझे कुछ वस्तुओं का अनुभव होता है, मुझे कुछ वस्तुओं का अनुभव होता है, मुझे आम मीठा लगता है, तो मुझमें और आम में क्या है, दोनों में कुछ अनुभव हुआ कि मीठा लगा मेरे को, यानी मुझसे और वस्तुओं के कांटेक्ट होने से जो अनुभव होगा वह भी क्या है, सहज ज्ञान के अंतर्गत आता है, Common sense के अंतर्गत आता है। ठीक है, तो ये आपके दो एग्जाम्पल दिए हैं जो मेरे से संबंधित हैं। पहला एग्जाम्पल जो सिर्फ और सिर्फ मुझसे संबंधित हैं, और दूसरा एग्जाम्पल जो मुझसे और ऑब्जेक्ट के कांटेक्ट के अनुभव होने, जो अनुभव होता है इससे, उससे संबंधित। ठीक है, अब इन्होंने दूसरा जो सूची बनाया है उसमें जो है जो दूसरों के अनुभव से संबंधित है उनको उदाहरण दिया है। दूसरों के अनुभव से कैसे, जैसे आपके, आपके जो अनुभव है उससे संबंधित कि दूसरे व्यक्ति अपने बारे में उतने ही निश्चयात्मक ढंग से जानते हैं और जैसा मैं अपने बारे में जानता हूं, अर्थात दूसरे के अनुभव से संबंधित। ठीक है, तो ये दो सूची बनाई है, पहला सूची मुझसे संबंधित, दूसरा सूची दूसरे से संबंधित। मुझसे संबंधित को दो भाग में बांटा है, जो सिर्फ मुझसे संबंधित है और जो मुझसे तथा वस्तुओं के अनुभव से संबंधित है। क्लियर है आपको? I hope यहाँ तक समझ में आ गया होगा। अब देख लीजिए कि मूर ने सहज बुद्धि के जो विश्वास हैं इसकी कुछ विशेषताएं बताई हैं। क्या-क्या विशेषताएं बताई हैं? तो वे कहते हैं कि इन विश्वासों में प्रायः सभी व्यक्ति विश्वास करते हैं। सभी व्यक्ति का मतलब यहाँ सामान्य बुद्धि वाले वयस्क, इसमें जो है बच्चे विक्षिप्त दार्शनिक विश्वास ना करें तो कोई अंतर नहीं पड़ता। अर्थात जो सहज बुद्धि है, Common sense है, उसमें सभी को विश्वास करते हैं। ये विश्वास दूसरा है, ये विश्वास जो है आद्य होते हैं। आद्य मतलब प्राचीन होते हैं, बहुत पहले से चले आ रहे होते हैं। ठीक है। तीसरा है कि इनकी जानकारी कोई निश्चित पद्धति नहीं है, कोई एक निश्चित ढंग नहीं है जिसके द्वारा हम इस Common sense को जान सकें। साधारणतः ये क्या है, साक्षात ज्ञान से प्राप्त होता है हमें। चौथा पॉइंट है, इनका ज्ञान नहीं होता, अवबोध होता है, अंडरस्टैंडिंग होता है, इसलिए हम इसका विश्लेषण नहीं कर सकते। उदाहरण के लिए देख लीजिए कि सदियों से धरती जो है सदियों से है, इसका अवबोध क्या है, अंडरस्टैंडिंग सबको है, किंतु सदियों से है यह निश्चित ज्ञान सभी को नहीं है। तो यह बोलते हैं कि इनका ज्ञान जो है, ये जो सहज बुद्धि का ज्ञान अंडरस्टैंडिंग होता है, पांचवा है, इनके संबंध में ये जो सहज बुद्धि है इसके संबंध में जानना या निश्चय करना या सत्य, ये जो शब्द हैं सामान्य रूप में प्रयोग होगा, किसी दार्शनिक या ज्ञान मीमांसी अर्थ में इसका प्रयोग नहीं होगा। छठवां है कि इसकी अभिव्यक्ति साधारण भाषा में होगी, दार्शनिक या आकारिक भाषा में नहीं होगी। जैसे यदि कोई कहे कि मैं राम हूँ तो उस पर यह प्रश्न उठाना गलत होगा कि आप कैसे कह सकते हैं कि जो आप हैं वह राम ही हैं। ठीक, मतलब साधारण भाषा में इसकी अभिव्यक्ति होगी, कोई दार्शनिक भाषा में नहीं। बहुमत वाले सभी विश्वास सहज बुद्धि विश्वास नहीं होते कि जो बहुमत में जो कह दिया वो सहज बुद्धि नहीं होगा। सहज बुद्धि के विश्वास स्वाभाविक होते हैं, किसी के ऊपर लादे नहीं जाते। यदि लादे जाते हैं तो वह अंधविश्वास कहलाएगा, वह सहज बुद्धि नहीं कहलाएगा। उसने इसके लिए मूर ने उदाहरण दिया कि पहले लोग पृथ्वी को समतल मानते थे, किंतु यह सिर्फ लादी हुई बात थी, न कि सहज विश्वास। तो ये है सहज विश्वास की कुछ विशेषताएं, कुछ ठीक है कि ये जो है सभी के सभी विश्वास करते हैं, इसमें प्राचीन है, कोई निश्चित पद्धति नहीं है, इसकी अभिव्यक्ति साधारण भाषा में होती है। ठीक है, अब जो वस्तुतः जो सहज बुद्धि के विश्वास में मूर ने स्वयं की सत्ता, अन्य व्यक्तियों की सत्ता, वस्तु तथा देशकाल की सत्ता को शामिल करता है, क्योंकि हमारे सामान्य जीवन इन्हीं विषयों पे विश्वास पर टिकी है। अब ये सहज बुद्धि है, इसी के द्वारा वस्तुओं की सत्ता को मानते हैं, इसी के आधार पर। ठीक है, क्योंकि ये जो जितने भी हैं सामान्य सहज बुद्धि, इन्हीं इन्हीं के द्वारा तो इन व्यवहारिक जीवन में इन्हीं का तो उपयोग होता है। हमारा सामान्य जीवन इन सभी विश्वासों पर ही तो टिका है। अब इसके लिए इन्होंने जो छह तर्क दिए हैं इसको प्रूफ करने के लिए, वह देखते हैं। देखिए, मूर ने छह तर्कों के माध्यम से अपने सहज ज्ञान संबंधी मत को प्रमाणित करने का प्रयास किया है। वो छह तर्क क्या क्या हैं उसको देख लीजिए। पहला आता है इसमें सार्वभौमिक स्वीकृति पर आधारित युक्ति। मूर के अनुसार सभी व्यक्ति सहज रूप से मानते हैं कि वस्तुओं का अस्तित्व है, शरीर जड़ पदार्थ है, सभी कोई मानते हैं, अतः वस्तुओं का अस्तित्व है। इससे सिद्ध होता है सहज बुद्धि का ज्ञान क्या है, विश्वास जो है सत्य है। ठीक, दूसरा दूसरा तर्क देते हैं कि बाध्यता पर आधारित युक्ति। वे कहते हैं कि कुछ विश्वासों को मानने हेतु हम बाध्य हैं। जैसे जैसे देख लीजिए, आग जलाती है, पानी पीने से प्यास बुझती है, इसको सभी कोई मानते हैं, बाध्य हैं सभी जो है, चाहे प्रत्ययवादी हों संशयवादी हों, सभी ऐसे विश्वासों को मानने के लिए बाध्य हैं। इससे यह सिद्ध होता है कि सहज ज्ञान संबंधी मत सत्य हैं। तीसरा, इंद्रिय अनुभव पर आधारित युक्ति। इंद्रिय अनुभव इसमें क्या आता है कि जो आइडियलिस्ट दार्शनिक है वो मानते हैं कि इन सॉरी डायरेक्ट रूप से यदि कहें तो हमें इंद्रिय संवेदन का ही ज्ञान होता है। हम बाह्य वस्तुओं की सत्ता किस आधार पर जान सकते हैं? जो बाह्य में वस्तुएं हैं इसकी सत्ता हम किसके आधार पर जानेंगे भैया? तो मूर कहते हैं कि इंद्रिय संवेदन स्वयं अपने से परे वस्तु की सत्ता सिद्ध करती है कि हम ये जो बाहर की जो वस्तु है उसकी संवेदन करते हैं तभी तो हमें ज्ञान प्राप्त होता है। ठीक है, तो ये जो जो वस्तु है बाहर में उसकी सत्ता इंद्रिय संवेदन स्वयं ही सिद्ध कर रही है। यह सही है कि कभी-कभी जो इंद्रियां हैं भ्रम पैदा करती हैं, जैसे कभी-कभी हमें जो रस्सी है उसमें सांप का भ्रम होता है, लेकिन ये जो इंद्रियां हैं वही तो इस भ्रम का निवारण भी करती है। यदि पास जाकर देखते हो उसको तब पता चलता है कि वह रस्सी ही है। ठीक, तो इंद्रियां ही उस भ्रम का निवारण करती हैं। तो इस प्रकार इंद्रिय अनुभव पर आधारित युक्ति सिद्ध करती है सहज ज्ञान को। चौथा है स्वप्न पर आधारित तर्क। इसमें क्या है कि स्वप्न के जो अनुभव की संभावना तभी है जब जागृत अनुभव की संभव हो, वास्तविक हो। अतः स्वप्न के आधार पर भी सहज ज्ञान खंडन नहीं होता। ये चौथा तर्क है। पांचवा बोलते हैं कि विसंगति पर आधारित तर्क, कि कई दार्शनिक कहते हैं कि हम में से कोई यह नहीं जान सकता कि मेरे अतिरिक्त अन्य वस्तुओं की सत्ता है। इस पर मूर कहते हैं, इस वाक्य में खुद ही लिखा है कि हम में से, हम में से इसका मतलब क्या हो रहा है कि मैं के अतिरिक्त किसी अन्य की भी सत्ता है, अर्थात मेरे अतिरिक्त भी इस वस्तु की सत्ता है। तो ये है आपका सहज ज्ञान का पांचवा पॉइंट वस्तुवाद के संबंध में। छठवां पॉइंट क्या है, निष्ठा आधारित युक्ति। निष्ठा में क्या है कि सहज ज्ञान के सभी विषयों को हम पूर्ण निष्ठा से स्वीकार करते हैं। मूर मानते हैं कि जो सहज ज्ञान के सभी विषयों को हम पूर्ण निष्ठा से स्वीकार करते हैं, उन्हें मानने के लिए हमारे ऊपर व्यवहारिक दबाव है, क्योंकि बिना उन्हें माने हम व्यवहारिक जीवन नहीं चल सकता। ठीक, इस प्रकार निष्ठा आधारित युक्ति जो है छठवां पॉइंट है। तो ये जो छह तर्क हैं इसके द्वारा अपनी सहज ज्ञान को जो है प्रमाणित करते हैं। सार्वभौमिक स्वीकृति, बाध्यता, इंद्रियानुभव, स्वप्न पर आधारित, विसंगति पर आधारित और निष्ठा पर आधारित। तो ये है सहज ज्ञान का सिद्धांत। इसकी आलोचनाएं भी हुई हैं। आलोचनाएं क्या हैं कि रसेल कहते हैं कि सामान्य बुद्धि के कई विश्वास जो हैं वो गलत हैं, जो बहुत सारे विश्वास हैं वो गलत साबित हो जाते हैं। और दूसरा आलोचना क्या है कि मूर के सभी तर्क जो है मिलते जुलते हैं, कोई भी युक्ति जो है दार्शनिक दृष्टि से सबल नहीं है। तीसरा है कि जो संवेदन की समस्या को साधारण तरीके से हल कर दिया गया है, ठीक है, यानी बहुत साधारण तरीके से टाल दिया गया है, ठीक है। और नेक्स्ट है कि सहज ज्ञान शब्द का सही प्रयोग नहीं किया गया है, सहज जो ज्ञान है उसकी परिभाषा इसने नहीं दी। ये है इनका आलोचनाएं। तो I hope आपको जो है समझ में आया होगा कि मूर का सहज ज्ञान क्या है। तो यदि ब्रीफ में कहूँ तो मूर का Common sense है मेरे संबंध में और जो अन्य के संबंध में, और Common sense का जो विश्वास है उसकी विशेषताएं को बता देना है एक दो, दो तीन लाइन में कि ये सभी के विश्वास होते हैं, ये आद्य हैं, कोई निश्चित पद्धति नहीं इसको जानने का, ठीक है। ये साधारण भाषा में होता है, इसमें जानना, निश्चय करना, सत्य, इसका मतलब सामान्य है, ठीक है, ये स्वाभाविक होते हैं, ठीक है। उसके बाद जो छह तर्क है उसको बता देना है कि सार्वभौमिक स्वीकृति होती है, इंद्रिय अनुभव पर आधारित होती है, स्वप्न आधारित तर्क, विसंगति पर आधारित तर्क और निष्ठा पर आधारित तर्क। फिर एक लाइन में, एक दो लाइन में समीक्षा करके आप कंक्लूजन कर देना है। क्लियर है? तो ये है आपका मूर का सहज ज्ञान, जिसके द्वारा वस्तुवाद की उसने स्थापना करने की कोशिश की है। अब हम अगले वीडियो में जानेंगे कि मूर ने प्रत्ययवाद का खंडन कैसे किया है। इस हमारे फैमिली का सदस्य बनने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, समझ में आया होगा तो, और कमेंट कीजिए कोई डाउट हो तो। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for listening, धन्यवाद।